बहुत बहुत धन्यवाद आदरणीय भाई साहब। गुरु शक्ति जयतेका मदरूप प्रविकाशिका स्वरूप गोप नव्यग्रा शिव शक्ति जिताया, शिव शक्ति जिताया। माँ पराम्बा बगलामुखी देवी को प्रणाम, पीताम्बरा पीठाधीश्वर स्वामी जी महाराज को प्रणाम, स्वामी लक्ष्मण जी महाराज को प्रणाम एवं गुरुदेव को प्रणाम। कल से महातीर्थ काशी की महिमा सुन रहे हैं। अलौकिक विद्याओं की साधना भूमि, अनेक सरस्वती पुत्रों, सिद्धों, योगियों की जन्मभूमि, काशी की सारस्वत परंपरा, बाबा विश्वनाथ के चरणों में प्रणाम। सारस्वत पुत्र काशी विश्वविद्यालय के संस्थापक पंडित मदन मोहन मालवीय जी के श्री चरणों में प्रणाम। आज के कार्यक्रम के अध्यक्ष प्रोफेसर पतंजलि मिश्र जी, वेदाचार्य, जिनका मंगलाचरण कल से इस सभागार में गूंज रहा है और ऐसा लग रहा है कि वास्तव में काशी में विद्वानों की कमी नहीं है, एक से एक बढ़कर विद्वान यहाँ पर हैं। मुख्य वक्ता श्री मार्क डिस्कोवास्की जी, जिनको मैं पिछले दो वर्षों से ऑनलाइन डिजिटल कार्यक्रम में सुनती रही हूँ और अभी मैंने उनका उद्बोधन सुना है। कितनी सहजता है, सरलता है। पचास वर्षों से स्वामी लक्ष्मण जी महाराज जी का आपको आशीर्वाद मिल रहा है। ऐसे मार्क डिस्कोवास्की जी को भी मैं प्रणाम करती हूँ। डॉक्टर भुवनेश्वरी भारद्वाज, मेरी बेटी, सच में मैं अभिभूत हूँ। मैं कल से आगम मंगलाचरण सुन करके आह्लादित हूँ। मेरा हृदय स्पंदित हो जाता है जब मैं सिद्धिदात्री के मुख से साक्षात सरस्वती की वाणी सुनती हूँ। भुवनेश्वरी भारद्वाज जी ऑनलाइन जुड़ेंगी और अभी हम सिद्धिदात्री भारद्वाज की बात कर रही थी। इस सत्र के संयोजक प्रोफेसर माधव जनार्दन रराटे जी और इस पूरे कार्यक्रम की रचना विधान करने वाले हमारे बड़े भाई साहब जो धर्म धर्मागम विभाग के विभागाध्यक्ष हैं, कश्मीर शैविज्म के समर्पित साधक हैं, जीवन के आराधक हैं, कर्म के आराधक हैं, अंतः सलीला सरस्वती से स्नात हैं, साधना के सौरभ हैं, संस्कृति के संरक्षक हैं। मैं आपको भी प्रणाम करती हूँ। आपका मार्गदर्शन, आशीर्वाद पाकर हम धन्यता का अनुभव कर रहे हैं। मैं पहली बार आपसे श्रीनगर में मई 2022 में मिली हूँ। मुझे ऐसा लगा कि आप मेरे जन्म जन्मों से बड़े भाई हैं वास्तव में, और भाभी जी का स्नेह, अपार स्नेह पाकर के भी मैं धन्यता का अनुभव करती हूँ। इतनी मधुर वाणी में सारस्वत वाणी सुनकर के, कर्णप्रिय वाणी सुनकर के आत्मा अभिभूत हो जाती है। ऐसा लगता है कि पता नहीं क्या अद्भुत संयोग ये जो बाबा विश्वनाथ की कृपा कहें, परम शिव की कृपा कहें या उनका अनुग्रह कहें, मैं यहाँ आकर के अपने आप को धन्य अनुभव कर रही हूँ। मैं हिंदी की प्राध्यापक हूँ। 2018 में मुझे मेरे गुरुजी, मैं भी कॉलेज में 33 वर्षों से पढ़ा रही हूँ और अंतर्राष्ट्रीय राष्ट्रीय संगोष्ठियां मैंने की हैं, लेकिन दिसंबर 2018 में जो संगोष्ठी मैंने की, विश्व भाषा साहित्य और राम कथा, इस राम कथा में मेरे गुरुदेव पंडित दुर्गाचरण शुक्ल जी को मैंने आमंत्रित किया और उन्होंने उसके बाद मुझे आमंत्रित किया एक पुस्तक की समीक्षा के लिए कि तुम इस पुस्तक की समीक्षा लिखिए। मैंने समीक्षा लिखी और उन्होंने कहा कि मैं तुम्हारे घर आ रहा हूँ, गुप्ता जी से मिलना है क्योंकि मैं आपको शांभवी दीक्षा देना चाहता हूँ। घर आए वो, इनसे मेरे पतिदेव डॉक्टर हरिमोहन गुप्ता जी भी बैठे हुए हैं, उनसे पूछा तो इन्होंने कहा जब देने वाला तैयार, लेने वाला तैयार, तो मैं क्यों बाधा बनूं। और तब से मैं काश्मीर शैविज्म से जुड़ करके यथा योग जितना मुझसे बन पड़ता है मैं साधना करती हूँ और आप सबके समक्ष प्रस्तुत हूँ। काश्मीर शैव दर्शन अत्यंत प्राचीन होने के साथ आचार्यों की बड़ी लंबी परंपरा है। महर्षि दुर्वासा से लेकर महामाहेश्वर अभिनव गुप्त, स्वामी लक्ष्मण जी महाराज तक अनेक साधकों ने अपनी तपापूत जीवन की साधना से विपरीत परिस्थितियों में भी इसको सतत जागृत रखा है। आज हमारे सम्मुख सभागार में इस परंपरा को वैश्विक जगत में प्रतिष्ठापित करने के लिए पूरी टीम के साथ हमारे देवेंद्र भाई जी, देवेंद्र मुंशी जी, उनकी पूरी टीम यहाँ पर विराजमान है। मैं उनकी श्रद्धा, समर्पण, आस्था को देख करके भी आह्लादित होती हूँ। हमारी दीदी लोग भी बैठी हुई हैं। मई में जब मैं श्रीनगर गई तो उनका जो प्यार, स्नेह, आत्मीयता मुझे मिली है, मैं अभिभूत हूँ। आज महा बाबा विश्वनाथ के दर्शन के लिए मंगल आरती में हमारी बड़ी दीदी विजय लक्ष्मी जी गई थी, वो अस्वस्थ हो गई हैं, इसलिए वो यहाँ नहीं आ पा रही हैं। सुबह से ही मैं हर पल उनको याद कर रही हूँ, क्योंकि उनका स्नेह, आत्मीयता, प्यार मुझे इतना मिला है कि मैं बता नहीं सकती हूँ। और वो भले ही अपने रूम पर हैं, लेकिन मैं उनको यहाँ से स्मरण कर रही हूँ और प्रणाम निवेदन कर रही हूँ। बाबा विश्वनाथ की नगरी, शिव की नगरी, और शिव तो देवों के देव हैं, जन जन के देवता हैं। भगवान शंकर ऊंचा नीचा जाति पाति कुछ नहीं देखते हैं। शक्तिस्था शक्तिदा प्रोक्तम शून्यस्था व्यापका स्मृता क्रमाज ज्ञान प्रदास्ते वै समनास्था बरानिने। कैवल्य दास तथा चा ऊर्धे सर्वज्ञाश उन्मने पदे। बाबा विश्वनाथ कहें, महाकाल कहें या शिव कहें, ये जब शक्ति में स्थित होते हैं तो शक्तिदायक होते हैं। शून्य में व्यापक, समना में क्रमिक ज्ञान देने वाले, उसके ऊपर केवल उन्मना पद में सर्वज्ञता देते हैं। ऐसे बाबा विश्वनाथ को मैं कोटि कोटि प्रणाम निवेदन करती हूँ। काश्मीर शैव दर्शन पर तो कल से सुन रहे, मैं बहिर्मुख होता है तब यह उसका विश्वमय रूप कहलाता है। शिव अनुत्तर हैं, जो उत्तर से अधिगत सर्वव्यापी स्वयं सिद्ध आत्मिक चेतना के प्रतीक हैं। विश्वमय रूप विस्तार स्थूल रूप में उत्तर दिखाई देता हुआ भी मूलतः सूक्ष्माति सूक्ष्म अनुत्तर ही है। अनुत्तर हर वक्त वर्तमान हर चीज में व्याप्त है, सब में प्रत्यक्ष दिखाई दे रहा है। इसे ढूंढने के लिए कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है। वह तो ढूंढने वाले के अंतरतम में छिपी हुई निजी हार्दिक स्फुरणा है। अनुत्तरम तद हृदयम। अनंत काल से मनुष्य स्वयं को जानने का संघर्ष करता आया है। जो चीज उसके पास अंदर मौजूद है उसको खोजना। हमारे कबीरदास जी ने कहा है, कस्तूरी कुंडल बसे मृग ढूंढे बनमाई, ऐसे घट घट राम है दुनिया देखे नाही। विराट विश्वात्मिका क्रिया शक्ति का हृदय मौलिक स्पंदन का केंद्र अनुत्तर ही है। त्रिशूलानुगतो जीवो विसर्गांतो हृदय स्फुरन उत्तरात गतम भद्रम तनोतु जन्मांसे। स्पंद और प्रतिभिज्ञा, इन दोनों दार्शनिक धाराओं का मूल उत्स शिव सूत्र ही है। शिव सूत्र शैवाचार्य वसुगुप्त ने शिव कृपा से प्राप्त किए। मैं ज्यादा इस पर नहीं बोलूंगी। मैं सौभाग्यशाली मानती हूँ कि मई में पहली बार श्रीनगर यात्रा की और मुझे महादेव पर्वत की तलहटी शिवोपल, अ, शिला को देखने का सौभाग्य मिला, जिसे वसुगुप्त जी ने शिव कृपा से जिन शिव सूत्रों को प्राप्त किया उसको देखने का सौभाग्य हमारे बड़े भाई प्रोफेसर कमलेश झा जी और भाभी जी, हम लोग साथ-साथ इस दिव्य शिला का दर्शन करने के लिए गए। ये सब शिव कृपा से ही संभव है। हमारा विषय है भारतीय वाङ्मय में प्रत्यभिज्ञा। साहित्य की विद्यार्थी होने के नाते मैं कश्मीर शैविज्म में साहित्य की विद्यार्थी होने के नाते मैं कश्मीर शैविज्म को साहित्य में ढूंढने लगी। वैदिक काल से लेकर आज तक संस्कृत के महाकवि कालिदास, भवभूति की रचनाओं में, रामायण, गीता, हिंदी साहित्य में पद्मावत, रामचरितमानस, कामायनी में हमें प्रत्यभिज्ञा के बेसूत्र कहीं संकेतात्मक रूप में, कहीं व्यवस्थित समग्र रूप से देखने को मिले। पहले हम चर्चा करेंगे प्रत्यभिज्ञा है क्या। प्रत्यभिज्ञा अर्थात जानना, पूर्व अनुभूत वस्तु का सामने होने पर अनुस्मरण के बल से ज्ञान होना, ये प्रत्यभिज्ञा है। कहते हैं जीव वस्तुता शिव ही है। जीव की ज्ञान शक्ति माया के कारण ढकी रहती है, वही जब विद्या योग द्वारा हट जाती है तो ज्ञान, सुख, समृद्धि का तत्व प्रकाश रूप में दिखाई देने लगता है। पंडित गोपीनाथ कविराज जी कहते हैं कि शिव के अनुग्रह व गुरु कृपा से महापुरुष के अंतः चक्षु तत्वमय स्वरूप की अनुभूति कर ही लेते हैं। इस अनुभूति प्रभा को धारण करने योग्य चित्त फलक की आवश्यकता होती है। यह तत्व प्राण ब्रह्म, आत्म ब्रह्म, पर ब्रह्म रूप सत्ता है, जो तत्वातीत होकर भी सर्व तत्वमय है। इसका रूप मन, वाणी, अनुभूति से परे है। प्र-, प्रत्यभिज्ञा के लिए तीन प्रकार का ज्ञान आवश्यक है: आत्मज्ञान, मानस ज्ञान और बाह्य ज्ञान। आत्मज्ञान आत्मा का धर्म है, मन के आघात से ये आत्मा में उत्पन्न होता है। मानस ज्ञान मन का धर्म है, जो इंद्रियों के आघात से मन में स्फुरित होता है।
बाह्य ज्ञान इंद्रियों का धर्म है, जो विषयों के आघात से इंद्रियों में उत्पन्न होता है। एक और आत्मा, दूसरी ओर परमात्मा, जो बाह्य जगत में प्रतीयमान है, ज्ञाता आत्मा और ज्ञेय आत्मा के रूप में, और बीच में मन और इंद्रियाँ। इंद्रियाँ प्राय विषय की ओर उन्मुख होती हैं। जब इंद्रियों का स्रोत आत्मोन्मुख होता है तो अंतर्मुखी गति की सीमा ही आत्मा है। इससे मन की शक्ति बढ़ती है, आत्मबल मिलता है, स्वप्रकाश, आत्मबल प्रबल हो जाता है, अपने स्वरूप का ज्ञान मिलने लगता है और शिव रूपता की पहचान ही प्रत्यभिज्ञा है। अब मैं भारतीय वांग्मय में प्रत्यभिज्ञा की बात करती हूँ तो वेदों में अनंत कोटि ब्रह्मांड विस्तृत संपूर्ण प्रपंच का मूल तत्व एक ही बताया है वेदों में। आनीदवातम स्वधया तदेकम तस्माद धान्यान पर किंचनाशय एकम वा इदम विबभूव सर्वम, ये ऋग्वेद में लिखा है। इस प्रकार के अनेक मंत्र, ब्राह्मण, उपनिषद की श्रुतियाँ, कारिकाएँ प्रतिविज्ञा का संकेतात्मक विवेचन करती हैं। जीव ही ब्रह्म, अपने स्वरूप का ज्ञान और आत्मा को जानो, यह समझ हमें प्राचीन वांग्मय निगम से मिलती है। उद्दालक ऋषि ने श्वेत केतु को मन की अन्य गीता पर आधारित अपने ग्रंथ गीतार्थ संग्रह में कृष्ण के उपदेशों को प्रतीक रूप में अभिव्यक्त करते हुए महाभारत देखने को मिलेगा। आप सभी जानते हैं हिंदी साहित्य में, हिंदी साहित्य में प्रत्यभिज्ञा दर्शन के लिए मुझे रामचरितमानस, पद्मावत और कामायनी महाकाव्य आकृष्ट करते हैं। मानस धर्म दर्शन की संजीवनी है, पद्मावत प्रेम के मर्म का तपा पूत कुंदन है और कामायनी जीवन कर्म का जगमगाता इंद्रधनुष है। यह तीनों महाकाव्य मानवता, ईश्वरीय सत्ता के अद्वितीय सामंजस्यपूर्ण भाव व्यक्त करते हैं। श्रुत प्रज्ञा, चिंतन प्रज्ञा और भावमयी प्रज्ञा से साक्षात करते हैं। समय की कमी है और मैं अपने वक्तव्य को यहीं विराम देती हूँ। जय हिंद, जय भारत, जय बुंदेलखंड।